पूर्वी beauty and fashion में आपका स्वागत है मैं हूं पिल चौदरी आज हम बात करेंगे क्या diabetes रोगी सत्तू का सरवत पी सकते हैं मैं इसके फाइदे और नुक्षान आपको बता रहा हूं तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो गर्वियों में अधिकतर लोग सत्तू का सेवन क करते हैं सत्तू सहत के लिए बायत फायदेबंद होता साथ शत्त की तासीर थंड़ी होती है जो शरीर को ठंडक पहुंचाता एंबक होता है सत्तू पेट और शरीर को ठंड़र करता है सुप सर्वत पीने से डाजेशन भी बेतर बनता है आपको गर्म्यों में नेवित जाते हैं हर ब्यक्तिक को के सत्थ का सेबन जरूर करना चाहएं लेकिन क्या डिवर्टीई जोंगी सत्त्य का सर्वत पी सकते हैं सत्तु का सर्वत पीने से डायबेटीज रोगियों को क्या लाब मिलता है यह मैं आपको बता रहा हूं तो क्या डायबेटीज रोगी सत्तु का सर्वत पी सकते हैं जो डाइबेटीज रोगियों के लिए अच्छा होता है यह बिलट सुगर के इस्तर को कंट्रोल में रखता है इसमें फाइबर की मात्रा भी अधिक होती है जो डाइबेटीज के पेडित लोगों को कई समस्याओं से समस्याओं को दूर करने में मदद करता है सत्व बिलट प् में साथ्तु का सर्वत पीने से बजन घिटाने में मदद मिलती है दरसल डायबेटीज रोगियों को अधिक बजन से परिशान होना पड़ता है ऐसे में सतु का सर्वत पीना नहीं होता है इसे पीने से मेटपॉलिज में मजडूद बनता है सत्तू के सर्वत में फाइबर आधिक होता है यह पोसक तत्तो डायबेटीज्ट रोगियों के लिए जरूरी होता है सत्तु का सर्वत protein fiber magnesium से बरपूर होता है इसमें diabetes रोगियों को लाब मिलता है और कई लक्षोन से आराम दिलाता है diabetes रोगियों को पाचन से जोड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है ऐसे में सत्तु का सर्वत पीना फाइदेबन होता है इसमें मौज़ूद fiber आतों के लिए अच्छा होता है सत्तु का सर्वत पोसक तत्तों से बरपूर होता है गर्वियों में सरीर को ठंड़ा रखने के लिए आप भी सत्तु का सर्वत पी सकते हैं कि डाबिटेज रोगयों के लिए सत्तु का सर्वत फाइदेबन होता है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लागा आप अबस्त बताएं धन्रवाद